कवे के बताय हुए 14 शुब संकेत कवे से जुड़े शगुन अप्शगुन के बारे में जानेंगे हम आज की इस वीडियो में इसी के साथ जानेंगे के पशु पक्षियो द्वारा कैसे आपको रोजाना की जिंदगी में कुछ ऐसे संकेत मिलते हैं जिन से आप जान सकते हैं कि आने वाला समय अच्छा होगा या बुरा शुब होगा या आशुब और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे पक्षियों के बारे में जिनका आपके घर में आना अच्छा नहीं माना जाता अगर ये पक्षिया आपको दिखाई दे तो इने तुरंट भगा दे तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अन तक जरूर देखियेगा नमश्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बर फिर से दोस्तो सची श्रद्धा से कमंस में जरूर लिखे हर हर महादेव दोस्तो कववा एक ऐसा प्राणी है जिसे अच्छे या बुरे की जानकारी उसके घटने के पुर्व हो जाती है कववे को कई दिवे शक्तिया प्राप्त है वो पहले ही जान लेता है कि मनश्य के साथ क्या क्या होने वाला है हमारे समाज में चीर काल से ही कववे को लेकर शुब अशुब शगुन अपशगुन से जोड़ी बातों का उलेक किया जा रहा है शगुन शास्त्र में भी कववे से जुड़ी अनेक रोचक जानकारियों का वर्णन मिलता है इस वीडियो में हम आपको कववे से संबंदित शगुन अपशगुन से जुड़ी कुछ बातों की जानकारी दे रही हैं तो आईए जानते हैं इसके बारे में लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्टि की वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें दोस्तो नमबर एक यातरा के समय अगर आपको कवा बरतन में मूँ दबा कर पानी पीते हुए दिखाई देता है तो ये धन लाब का संकेत है आपकी यातरा आवश्य सफल होगी दोस्तो नमबर दो मार्ग में अगर आपको कववा मू में रोटी या मास का टुकडा लिये हुए दिखाई देता है तो यह आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होने का संकेत है दोस्तो नमबर तीन अगर प्रात्यकाल में कववा आकर आपके पाउं से स्पर्श करके जाता है तो यह आपकी उन्नती और धन प्राप्ति का संकेत है दोस्तो नमबर चार ऐसी मान्याता है अगर कववा भूमी को खोदता हुआ नजर आए तो भारी लाब होता है दोस्तो नमबर पांच, रास्ते में जाते समय कवव अगर पेड़ की डाली पर बैठा हुआ दिखाई देता है तो मन वंचित फल मिलता है दोस्तो नमबर चे, सूरे उदय के समय आपके घर के सामने या घर की छत पर कवव बोलता हुआ दिखाई देता है तो यह आपकी प्रतिष्ठा ततधन में व्रिधी का सूचक है लेकिन शाम के समय कवव का छत पर आना या बोलना शुब नहीं माना जाता दोस्तो नमबर साथ, अगर आपको कवव अपनी चोच में किसी वस्तर का टोड़ा लेकर उड़ता हुआ दिखाई पड़े तो यह आपके लिए शुब संकेत है दोस्तो नमबर आठ, यातरा पर जाते समय कवव अगर मधूर्वानी बोलता हुआ आपकी दाहीनी तरफ से निकल जाए और उसी तरह उड़ता हुआ चला जाता है तो आपका कोई कठिन कारे आश्चरे जनक रूप से सफल होगा नमबर नो, ठीक दोपहर से पहले अगर पोर या उपतर दिशा से पेड़ पर बैठे हुए कववे का सुवर सुनाई दे जाए तो इसे स्त्री सुख का संकेत माना गया है नमबर दस, अगर स्त्री के सर पर पानी का घड़ा रखा हो और उस पर कववा आकर बैठ जाए तो ये उस्त्री के लिए शुब संकेत है इसे धन प्राप्ती का संकेत माना जाता है नमबर ग्यारा, अगर कववा मुँ में रेत, अनाज, गीली, मिट्टी या फल, फूल भर कर आपके घड़ तक ले आए तो ये अचानक होने वाले धन प्राप्ती का संकेत है आपको कोई लोटरी भी निकल सकती है, ऐसा भी माना जाता है कि आपके पुर्वज याने पित्र बहुत प्रसन है दोस्तो नमबर बारा, बैसाक के महीने में जब कववा किसी हरे भरे विक्ष के उपर अपना घोसला बनाता है तो इससे वर्षया के आने का संकेत मिलता है नमबर तेरा, रास्ते में अगर आपको कुछ कववे एक दूसरे के मुँँ में परस पर भोजन देते हुए दिखाई देते हैं तो ये बड़ा ही शुब संकेत है दोस्तो नमबर चौदा, अगर सुबह सुबह आपके सो कर उठने के बाद घर पर कववा आए और काए काए की रट लगाए तो ये किसी अतीथी के आगमन का संकेत है कोई महमान आने वाला है या आपको कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है दोस्तो अगर आपको ये संकेत मिले तो आप भागयश आली है आप बहुत जल धनी होने वाले हैं वास्तु शास्त्र के अनुसार कुछ पक्षी ऐसे होते हैं जो आपके घर में आ जाने पर आपके परिवार को पूरी तरह से बरबाद कर सकते हैं यहां तक की गर्बती महिला के लिए भी अच्छा नहीं माना जाता ये कुछ पक्षी गलती से भी आपके घर में नहीं आने चाहिए नहीं तो आपके घर का अंजाम बुरा हो सकता है ऐसा माना जाता है कि इन पक्षीयों का आपके घर में होना बहुत ही अशुब है वहीं कुछ पक्षियों का घर में आना बहुती जादा शुब माना जाता है इनके घर में आने से व्यक्ति को जल्द ही अपार्धन की प्राप्ति होती है तो चलिए जानते हैं कि किस पक्षी का घर में आना है शुब और कौन सा वो पक्षी है जो आपको करोड़ पती बना देता है और साथ ही हम जानेंगे कि सुबह उटते ही अगर आपको इन में से कोई भी एक चीज दिखाई दे जाए तो समझ जाएए कि आप है भागेशाली दोस्तों हर कोई चाहता है कि उसका दिन अच्छा जाए लेकिन भविश्य में क्या लिखा होता है ये उन्हें नहीं पता होता ऐसे में जोति शास्त्र में कुछ ऐसे संकेत बताए गए है जिनसे व्यक्ति की किसमत और उसके दिन की गन्ना की जा सकती है तो आईए जानते हैं उसके बारे में नमबर एक अगर किसी व्यक्ति को सुबह उठते ही आसपास जल का पक्षी या सफेल फूल दिख जाए तो उसे समझ जाना चाहिए कि उसका दिन अच्छा बीतने वाला है क्योंकि ये दोनों ही शान्ती के प्रतीक होते हैं नमबर दू सुबह उठते ही अगर गाएं दिखें या उसकी आवाज सुनाई दे जाए तो समझ जाएए कि दिन बेहद ही शुबहोने वाला है ये धन प्राप्ती का संकेत है नमबर तीन जोति शास्त्र के नुसार गोबर या हरी घास का सुबह के समय दिखना भी अच्छा माना जाता है इससे व्यक्ति के जीवन में खुशाली आती है इससे नए लोगों से मुलाकात होने की संभावना होती है सुबह के समय नारियल, शंख, मोर या हनसाधी का दिख नारियल, शंख, मोर या हरी आती है इससे व्यक्ति की तरक्की होती है साथ ही उसे टेंशन से राहत मिलती है नमबर पांच अक्सर घर के सामने गाएं के सुबह सुबह गोबर कर देने से लोग परिशान हो जाते हैं लेकिन जोति शास्त्र में इसे अच्छा संकेत माना गया है कहते हैं कि इससे देवी लक्षमी प्रसन होती है और घर में उनका आगमन होता है नमबर चे सुबह अपनी हतेलियों को देखने से मा लक्षमी मा सरस्वती और हरी के दर्शन हो जाते हैं जिससे धन ग्यान और सुक की प्राप्ती होती है नमबर साथ सुबह गनेश ची की तस्वेर या मूर्ति के दर्शन भी शुब माने जाते हैं। कि इन पक्षियों का आपके घर में आना बहुत ही ज़्यादा अशुब होता है। माता लक्षमी के होने का सबूत है। या आपके घर में घोसला बनाना अच्छा नहीं माना जाता। जैसे सपने में कववी की आवाज सुनाई देना या घर में कववा बैठा देखना कहीं से अच्छा समचान आने का संकेत है। एसी मान्यता है कि टिटहरी जजदिन पेड़ पर या किसी के भी घर में अच्छा संकेत नहीं होता। नमबर चार उल्लू अगर आपके घर में बार बार उल्लू चला आता है और बार बार एकी दिशा में चिलाता रहता है तो यह बहुत ही अशुब संकेत माना जाता है। जय महाकाल